हेलो दोस्तों, welcome to let's crack it. और भाई आज है 27 अगस्त 2020 और ये है आज का The Hindu न्यूज़पेपर और हम करने जा रहे हैं इसको डिस्कशन। एक दो एडिटोरियल बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल्स अच्छे हैं, तो वन बाई वन सभी आर्टिकल्स को देखते हैं। तो पहला आर्टिकल जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है वो ये आर्टिकल है, Supreme Court hits out at centre on loan moratorium scheme. तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये स्कीम है क्या, लोन मॉरेटोरियम। आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन आया तो सरकार ने कहा, तो सरकार ने कहा कि भाई, आ, लोन कैसे रीपे करेंगे लोग बाग जब उनके बिजनेस नहीं चल रहे। तो उन्होंने एक पीरियड जो है थ्री मंथ्स का, जो कि शुरू होता है मार्च, अप्रैल और मई, इन्होंने कहा इन तीन महीनों में ना तो कोई प्रिंसिपल देगा, ना ही कोई लोन का जो ईएमआई होती है ना ही कोई वो भरेगा, ठीक है। लेकिन इन्होंने ये किया कि अगर कोई इस स्कीम को ऑप्ट आउट करता है तो तीन महीने के बाद भी लोन पर इंटरेस्ट चालू रहेगा, ठीक है। अब लोन पर इंटरेस्ट का मतलब तो यही हो गया ना कि भाई एक तरफ तो आप जो है लोन मॉरेटोरियम स्कीम दे रहे हो कि कोई लोन नहीं भरेगा, दूसरी तरफ आप इंटरेस्ट भी ले रहे हो, यानी कि ये तो, अ, एक तरीके से वही बात हो गई कि, अ, आप एक हाथ से कुछ जो है, अ, एक हा-, एक, एक तरफ आप हमें बचा रहे हैं और एक तरफ, एक तरफ से आप हमें मार भी रहे हैं, ठीक है। तो इधर से इंटरेस्ट ले रहे हैं और इधर से लोन आप माफ़ भी कर रहे हैं, ठीक है। तो, अ, ये केस सुप्रीम कोर्ट में गया, अ, किसी ने पी I L file की कि भाई ये इंटरेस्ट जो है आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ के जो अगेंस्ट जा रहा है, इस तरह का इंटरेस्ट नहीं लिया जाना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सेंटर को सोचना चाहिए उन्होंने इस स्कीम का, अ, जो है किस तरीके से यूज़ करना है। और यहाँ पर देखिए क्या कहा, ये कहा गया कि government of India has ample powers under disaster management act, you should clarify two issues, whether interest can be charged, क्या इंटरेस्ट चार्ज किया जाना चाहिए, and whether interest on interest can be levied, क्या इंटरेस्ट पर भी इंटरेस्ट लगाएं। इन्होंने कंपाउंडेड कहा था, इन्होंने कहा था कि कंपाउंड इंटरेस्ट जो है वो चार्ज होगा, जो आपका लोन अमाउंट है उस पर इंटरेस्ट लगेगा, वो चीज़ आपकी चार्ज होगी। तो यहाँ पर यही इशू बताया गया कि, अ, क्या इस तरह की चीज़ें चलना सही है, तो यही इशू यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। अब इसमें आपको क्या जानना है, आपको बेसिकली यही जानना था कि लोन मॉरेटोरियम स्कीम थी क्या। तो ये स्कीम वही थी कि एक मॉरेटोरियम का मतलब होता है एक पीरियड, ठीक है। तो लोन का वो पीरियड जिसमें आपको लोन का अमाउंट जो है रीपे नहीं करना, अ, उसको कहते हैं लोन मॉरेटोरियम स्कीम। पहले ये तीन महीने के लिए थी, फिर इसे एक्सटेंडेड कर दिया गया अगले तीन महीने के लिए। तो आपके लिए ये जानना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ये क्या इशू है ये आप समझ गए कि, अ, इंटरेस्ट जो लेविड हो रहा है उसके ऊपर ये इशू था, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, इसमें इतना ही जानना ज़रूरी है आपको, इसमें फालतू ऐसा कोई मेंस में क्वेश्चन नहीं आने का कि सुप्रीम कोर्ट ने इस तरह से क्या कहा वगैरह वगैरह, सिर्फ आपको प्री के हिसाब से लोन मॉरेटोरियम स्कीम के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, देखते हैं।
Okay, now this article is also important. आपको पता है कि जो मराठाज हैं और रिजर्वेशन की डिमांड करते हैं, तो यहाँ पर बताया गया है कि मराठाओं को रिजर्वेशन देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो 11 जज बेंच एक बनी है सुप्रीम कोर्ट पे, और उसको देखने के लिए ये आर्टिकल यहाँ पर आया कि उन्होंने किस तरीके से इस चीज़ को डिफाइन किया है। The Supreme Court on Wednesday urged to set up an ग्यारह जज बेंच टू रिकंसीडर द पचास परसेंट कैप ऑन। आपको पता है कि 1992 में जो इंदिरा साहनी केस हुआ था उसमें बताया गया था कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं हो सकता। तो इन्होंने कहा है कि अब उसको 30 साल से ज़्यादा हो गए, मतलब 30 ईयर्स से ज़्यादा हो गए हैं उस लॉ को, अब क्या उस लॉ को चेंज करने की ज़रूरत है, क्या रिजर्वेशन 50% से आगे बढ़ा दिया जाए। तो बात जो चल रही थी वो मराठा रिजर्वेशन लॉ को लेकर के कोर्ट ने ये बात छेड़ी। उन्होंने कहा कि ये पिटीशंस जो फाइल हुई हैं that the law which provide 12 to 13% quota for the communities in Maharashtra breached the 50% cap on reservation declared by the 9 judge bench of the Supreme Court in 1992. तो 1992 में जो 9 जज बेंच आई थी उसका यहाँ पर बताया गया है कि जो 12 से 13% रिजर्वेशन दिया गया है महाराष्ट्र मराठाओं को, वो उसको ब्रीच करता है। आगे देखिए, ये इम्पोर्टेंट नहीं है, ये चीज़ इम्पोर्टेंट है यहाँ पे। The bench should rather than restricting itself to the Maratha law set about the reconsidering the 50% ceiling. तो 1992 में जो 50% सीलिंग बनाई गई थी उसको भी रिकंसीडर करने की यहाँ पर ज़रूरत है। Mister Saville reason that 28 state has granted reservation exceeding 50%। तो इन्होंने बताया कि रिजर्वेशन की इतनी ज़रूरत है कि 28 से ज़्यादा स्टेट्स ने 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन दे रखा है, ठीक है, जबकि लिमिट है 50% कैप, ठीक है, on their respective backward classes. तो वो जो लॉ 1992 का है वो आउटडेटेड हो चुका है, और अब जब अट्ठाईस परसेंट, अट्ठाईस से ज़्यादा स्टेट्स 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन दे रहे हैं तो उस लॉ का कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जा सकता। तो उसको रिव्यू करने के लिए यहाँ पर ये बात कही गई है। He suggested that the court should hear all these states. 85% in Maharashtra belonging to backward. इन्होंने कहा कि महाराष्ट्र के 85% लोग बैकवर्ड कम्युनिटी से हैं, तो रिजर्वेशन क्यों ना दिया जाए। 12 से 13% रिजर्वेशन दिया था, लिमिट 50% से ज़्यादा पहुंच गई, केस फाइल हो गया कि भाई लिमिट 50% से ज़्यादा नहीं पहुंच सकती। तो ये यहाँ पर इशू चल रहा है कि लिमिट 50% से ज़्यादा तो 28 स्टेट में है, तो क्या एक्ट ही गड़बड़ है? बात समझ रहे हैं ना? It is very very clear. The 50% limit in reservation declared by the 9 judge bench in the Indira Sawhney case was nearly 30 year old. तो मैंने जैसा बताया कि 30 साल से ज़्यादा की जो ये जजमेंट हो चुका है और 50% जो लिमिट है वो अब ब्रीच हो रही है हर स्टेट में। The lawyer submitted that the court should revisit the percentage. तो लॉयर्स ने कहा कि कोर्ट को ये पचास परसेंट सीलिंग जो दोबारा से देखने की ज़रूरत है, ठीक है। और साथ में ही टेन परसेंट कोटा भी अभी अभी इकोनॉमिक सेक्शन को दिया गया, तो वो भी इसको वायलेट ही कर रहा था। देखिए Mister Sibal said the amendments made to the Article 15 and 16 of the Constitution entailed both empowered and employment to the backward classes. तो आर्टिकल 15 राइट टू इक्वलिटी और रिजर्वेशन के बारे में आर्टिकल्स बताते हैं। तो देखिए Indira Sawhney preceded these amendments. इन्होंने कहा कि इंदिरा साहनी जजमेंट में बताया गया कि article 15 clause sub clause 4 and article 16 sub clause 4 have not been interpreted in the context of Indira Sawhney judgment. There are still a large number of people who are still backward. तो वहाँ पर जो बैकवर्डनेस की जो डेफिनेशन दी गई थी उसके हिसाब से आज भी बहुत सारी पॉपुलेशन बैकवर्ड है, ठीक है। तो इंदिरा साहनी जजमेंट काफ़ी पुराना हो चुका है और अब उसको रिव्यू करने की ज़रूरत है, क्योंकि आज भी बहुत सारे लोग बैकवर्ड हैं और उन्हें रिजर्वेशन की बहुत ज़रूरत है। The appeals have been filed by individuals from all the walk and the life of N G Os, ठीक है। तो ये एन जी ओज वगैरह के द्वारा जो पिटिशन फाइल हुई, ठीक है, मराठा लॉ को लेकर के, they argued that the socially and educationally backward caste act was born under political pressure. तो पिटिशन में कहा गया था कि ये जो एक्ट है पॉलिटिकल प्रेशर में लाया गया था and full deficiency of the rule of law and equality को ये पूरी तरीके से वायलेट करता है और ये पॉलिटिकल प्रेशर में एक्ट लाया गया था, तो इसका इम्पोर्टेंस नहीं बनता। आप इसकी दोबारा से एक जनगणना कराइए, बैकवर्ड क्लासेस का जो है आप एक फिर तो तरीके से दोबारा से जो डिसाइड कीजिए कि कौन-कौन बैकवर्ड हैं और तभी आप इस तरह के डिसीजन लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर यही बात चल रही है और अभी ये एक हॉट टॉपिक बना रहेगा, तो इसके ऊपर डेली आर्टिकल सब आते रहेंगे। तो यहाँ पर एक बेसिक आइडिया आपको हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं। इस न्यूज़ में सिर्फ इतना ही आपको पता होना चाहिए कि Indira Sawhney case very important है, 1992 में आया था, 50% सीलिंग रिजर्वेशन पर इन्होंने लगाई थी, ठीक है, और अब इसको हटाने की डिमांड चल रही है, ठीक है। आगे चलते हैं। तो ये जो आर्टिकल एडिटोरियल यहाँ पर आया है शॉर्ट इन द डार्क, ये आर्टिकल Pakistan की एलिगेशंस के ऊपर है। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो जो है टेली उस पर यूट्यूब चैनल पर पड़ी हुई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे देखिए, पूरा इशू आपका वन बाई वन क्लियर हो जाएगा। इंटरनेशनल रिलेशंस में ये इशू आते हैं और Pakistan किस तरीके से एक्सपोज होता है INDIA के द्वारा, उसके बारे में वहाँ पर बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको डिस्कस नहीं करेंगे, आगे चलते हैं। या देखिए ये जो आर्टिकल यहाँ पर है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, सीधा मेंस का क्वेश्चन यहाँ से जो है निकलता है। Making agriculture market reform successful, consistency in central policy, complementary reforms and a collaborative central state approach is necessary. तो देखते हैं इसमें क्या-क्या जो सुझाव दिए गए हैं, ठीक है।
The recent reform in agriculture marketing have brought a sea change in policy. The removal of restrictions under the Essential Commodities Act. तो इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के अंदर अभी अभी संशोधन किए गए थे। इन्होंने क्या किया था, cereal, pulses, oil seeds, onion, potatoes, इन सबको जो लिस्ट है, जो ई सी ए की लिस्ट है, उससे बाहर कर दिया था। और अब जो प्राइवेट फर्म्स हैं वो इनमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। Should help attract private investment been adversely affected by the policy regime hitherto that the discouraged private investment. तो अभी तक जो इसके अंदर ये चीज़ें पड़ी हुई थी इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के, तो ये प्राइवेट जो इन्वेस्टमेंट है उसको रोके हुई थी। द टू न्यू ऑर्डिनेंस भी पास हुए हैं जो कि इंटर स्टेट ट्रेड के ऊपर है और दूसरा कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के ऊपर है, जो बेनिफिट होगा बहुत सारे फार्मर्स के लिए। तो ई सी ए एक्ट हुआ अमेंडमेंट आपका, और जी दूसरी बात आपकी इंटर स्टेट ट्रेड, और तीसरी बात आपका कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग यहाँ पर आती है, ठीक है। आगे चलते हैं। However there are several difficulties that needs to be address. अब एग्रीकल्चर है तो बहुत सारी चीज़ें आपको ज़रूरी हैं जो कि एड्रेस करनी पड़ेंगी। तो पहली है कि आपको बिहेवियरल इकोनॉमिक्स के थ्रू टाइम इनकन्सिस्टेंसी बनाए रखनी होगी। In simple terms policy credibility problem means एक पॉलिसी लॉन्च की है तो उसकी क्रेडिबिलिटी बनी रहनी चाहिए और वो पॉलिसी तब तक चलती रहनी चाहिए जब तक कि सभी को बेनिफिट ना हो जाए, और पॉलिसी सक्सेसफुल होनी चाहिए टाइम बाउंड मैनर में। क्या करते हैं, एक पॉलिसी चलाते हैं, उसके बाद कुछ समय के बाद दूसरी पॉलिसी ला देते हैं, तीसरे बाद तीसरी पॉलिसी ला देते हैं, तो इस तरीके से नहीं होना चाहिए। This situation arises when the decision makers preferences change over the time. तो प्रीफरेंसेस चेंज, अभी किसको टारगेट करना है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर को स्कीम चला दी। अभी किसको टारगेट करना है, फार्मर जिनके पास दो हेक्टेयर से कम ज़मीन है। अभी किसको है टारगेट करना है, अब ई नाम पोर्टल से जोड़ना है, अब वो करना। कई सारी स्कीम्स लॉन्च करते हैं। प्रीफरेंस चेंज का ये मतलब है इनका। Over time in such a way that the preferences are inconsistent at different points in time, ठीक है। Why is this problem relevant to the present context? Because the policy signals are not very clear in the last few years as relates to agriculture market as well seen below. तो यहाँ पर ये जो बताया गया चीज़ें कि टाइम इनकंसिस्टेंसी जो बनी हुई है और यहाँ पर पॉलिसी क्रेडिबिलिटी प्रॉब्लम जो है उसकी एग्जांपल्स यहाँ पर दिए हैं। 2016 में लाई ई नाम पोर्टल, कहा कि सारी जो एपीएमसी मंडीज़ हैं उनको ई नाम पोर्टल से जोड़ेंगे, फार्मर वहाँ पर जाएगा और अपनी फसल को ऑनलाइन ही बेच पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ई नाम पोर्टल लॉन्च किया, बहुत अच्छा रहा। Key based mechanism for efficient price discovery ये देता है, ठीक है। 585 मार्केट्स और सोलह sixteen state and two UT जिससे जुड़ चुकी थी। States need to amend, states को ऑर्डर दिए गए कि अपने A P M C act को अमेंड करो और इसको इसके साथ ई नाम पोर्टल के साथ लिंक करो, ठीक है। To put in place three prerequisite for the success of this programme. E नाम के साथ साथ ए पी एम सी में जो सुझाव दिए गए कि अमेंड करो, तो क्या क्या जोड़ना था कि एक तो सिंगल लाइसेंस रखो हर स्टेट के लिए, ऐसा नहीं है कि आपको दूसरे स्टेट में जाकर के बेचना है तो आपको वहाँ का लाइसेंस लेना चाहिए। ये single point levy on the market fee, हर जगह की मार्केट फ़ीस एक जैसी होनी चाहिए। जितनी भी मंडीज़ जुड़ेंगी ए पी एम सी मंडीज़, सबका जो फ़ी है मार्केट फ़ी वो एक जैसी होनी चाहिए और इलेक्ट्रॉनिक ऑक्शनिंग होनी चाहिए ऑफ ऑल द मार्केट्स, यानी कि ई नाम पोर्टल के ज़रिए आप इसको जोड़ दीजिए। अब कुछ स्टेट्स ने तो इसको कर दिया, कुछ स्टेट्स ने नहीं किया। ई नाम पोर्टल फोर और लेस जितना उससे डिज़ायर था उतना नहीं मिला। तो ये ओवरऑल आपका जो है लगभग पचास परसेंट ही सक्सेसफुल हो पाया, यहाँ पर इन्होंने इनको बताया। अब पचास परसेंट सक्सेसफुल हो पाया, यहाँ पर इन्होंने पहले बताया था कि प्रीफरेंशियल जो ये चेंज करते रहते हैं, जैसे कि यहाँ पर टर्म हुई थी पॉलिसी क्रेडिबिलिटी प्रॉब्लम और प्रीफरेंस चेंज, इस टर्म को थोड़ा सा याद रखिएगा, प्रीफरेंसेस चेंज। तो ई नाम पोर्टल लॉन्च किया, पचास परसेंट स्टेट्स ने काम किया, पचास परसेंट ने नहीं काम किया, तो आपने इसको बंद किया, आप, आपने इसको इस पर ध्यान देना बंद किया, आपने अपना प्रेफरेंस शिफ्ट कर दिया दूसरी तरफ। कौन सी दूसरी तरफ? एज ए रिजल्ट अब फेल हो गया तो क्या किया, the government reverted back to the policy support, public price support launching. इन्होंने पीएम आशा लॉन्च की सितंबर 2018 में, ठीक है। इसका क्या मतलब था पीएम आशा के through? Programme was to provide an assured price to farmers, then ensured a return of at least 50% more than the cost of cultivation. सौ रुपये की आपने कल्टीवेट की फसल, आपको डेढ़ सौ रुपये श्योरली मिलेंगे मिलेंगे पीएम आशा के थ्रू, चाहे आप फसल बेचो ना बेचो। The programme was confined to, अब प्रोग्राम जो है सिर्फ पल्सेस के लिए था और ऑयल सीड्स के लिए था। ऑल्दो ऐसी बहुत सारी फसलें हैं जिनके लिए एमएसपी नहीं है। एमएसपी आप जानते होंगे क्या होता है, ठीक है। एमएसपी प्रोक्योरमेंट सिस्टम में बहुत सारी जो फसलें हैं वो ऐसी हैं जो कि कवर होनी चाहिए थी पीएम आशा के अंदर, लेकिन सिर्फ पल्सेस और ऑयल सीड्स को यहाँ पर लिमिट कर दिया। ऑल्सो नीड टू कवरेज जो एमएसपी के आउटसाइड जो फसलें थी उनको भी इसमें कवरेज करना चाहिए था। अब ये देखिए, public procurement, deficiency payment and private procurement, इसके तीन जो पिलर थे क्या थे? Public procurement, deficiency payment and private procurement. तो ये वाला जो एरिया था पब्लिक प्रोक्योरमेंट का, इस पर ख़ास ध्यान दिया गया। डेफिशिएंसी पेमेंट होता है कि आपकी एमएसपी जो है और जो मार्केट में प्राइस चल रहा है उसके बीच का difference is called deficiency payment, ठीक है। तो ये इस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया गया ज़्यादा। और, अ, जो ये है आपका प्राइवेट, जो तीसरा वाला इशू था ये वाला, उम, यहाँ पर देखिएगा प्राइवेट प्रोक्योरमेंट, इस पर तो ध्यान दिया ही नहीं गया। यानी कि आपने सिर्फ पब्लिक प्रोक्योरमेंट पर ध्यान दिया, डेफिशिएंसी वाले पर कुछ ध्यान नहीं दिया और प्राइवेट प्रोक्योरमेंट पर ध्यान नहीं दिया। यही बताया कि डेफिशिएंसी पेमेंट सिर्फ इम्प्लीमेंट हुआ पायलट बेसिस पर। उसके बाद ये देखिए private procurement was not initiated even on the pilot basis, ठीक है, और प्राइवेट प्रोक्योरमेंट आपने इनिशिएट ही नहीं किया इन एनी स्टेट। उसके बाद, अ, सैंतालीस सौ इक्कीस करोड़ की ज़रूरत आपने दिखाई 2018-19 के बजट में, अ, जबकि ये स्कीम ऐसी है कि इससे बहुत ही ज़्यादा का अमाउंट चाहिए था। तो ये इन्होंने यहाँ पर बताया किस तरीके से पैसे की कमी रही। 321 करोड़ आपने ये आउटले दिया 2019-20 में और फिफ्टी, अ, फाइव हंड्रेड जो करोड़ आपने आउटलेट दिया 2020-21 में। इसके बाद PM Asha programme, two model acts were formulated by the centre to promote agriculture marketing and contract farming, ये मैंने आपको पहले ही बताया। States are required to legislate these model acts, ठीक है, ओके। दिस अनइंस्पायरिंग परफॉर्मेंस, अब ये जो, अ, अनइंस्पायर परफॉर्मेंस का मतलब है कि पीएम आशा जो सक्सेसफुल नहीं हुई, अब वो क्या वजह थी। एक तो आपका, अ, जो स्टेट्स को रिक्वायर किया था कि वो मॉडल एक्ट बनाएं, पर स्टेट्स ने एडॉप्ट ही नहीं किया, ठीक है। दूसरी बात उनसे कहा गया था जो आउटले था बजट में जो पैसा दिया जाना था वो भी काफ़ी कम था, जिसकी वजह से ये चीज़ें फेल हुई। और इसके बाद अब पीएम आशा भी आपकी, अ, सक्सेसफुल नहीं हुई, तो अब एक नई चीज़ लाई, वही प्रीफरेंशियल चेंज है ना, पीएम किसान डायरेक्ट कैश ट्रांसफ़र करेंगे। इंटरिम बजट 2019-20 में ये बात कही इन्होंने, कहा कि 6000 पर एनम, अ, जो है दिया जाएगा to each farm household, हर एक फार्म हाउस होल्ड को, और बजट का एलोकेशन दिया 75,000 करोड़, ठीक है। इतना आउटलेट इन्होंने बजट का दिया, आउटले दिया। This programme was worked reasonably well so far, अब तक प्रोग्राम अच्छा चला, फिर को, कोविड नाइन्टीन आ गया, ठीक है, तो ये प्रोग्राम उस तरीके से यहाँ पर जो फेल हो गया। अब देखते हैं ये क्या कह रहे हैं। Improving the market functioning received renewed attention, e NAM has been scaled up to cover 415 more markets. E NAM को उसके आगे 415 और ज़्यादा मार्केट से जोड़ दिया गया। Farmers have been allotted to sell and transport directly from Registered warehouse and farmer producer, registered warehouse बनाए गए ई नाम पोर्टल के ज़रिए आपको एक स्लिप दे दी जाती है, आप उस स्लिप को ले जा करके अपनी फसल कहीं पर भी बेच सकते हैं, ठीक है। App based transport services launch की गई। Taking this thrust further the government announce अब मई 15 को और भी रिफॉर्म्स लिए गए जो हमने ऊपर डिस्कस किए, जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का एक्ट था और इंटर स्टेट ट्रेड का एक्ट जो एक ऑर्डिनेंस पास हुआ, उसके बाद इसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट में अमेंडमेंट हुए, ठीक है। तो वो सब चीज़ें मई 2015 में ली गई। However some of the issues अभी भी जो है रिमेन हैं, जो इश्यूज़ हैं वो सक्सेस में हर्डल आ रहे हैं, जैसे कि the frequent flip flop in farm policy. अब ये जो इन्होंने बात कही वही प्रेफरेंशियल चेंज के ऊपर बात कही है कि आपने पहले ई नाम लॉन्च किया, फिर आप चले गए पीएम आशा पे और फिर चले गए आप जो है पीएम किसान योजना पर, ठीक है। ये थी आपकी ई नाम वाली मार्केट बेस्ड योजना, पीएम आशा थी पब्लिक फंड बेस्ड योजना। अब आप दोबारा से मार्केट बेस्ड योजना यानी कि जो पीएम किसान वाली थी आप उस पर आ गए। तो यहाँ पर इस चीज़ को हटाना पड़ेगा। This may result in the investors adopting the wait and watch approach. तो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इस तरीके से नहीं जो अट्रैक्ट आप कर पाएँगे कि कभी आप कोई सी पॉलिसी जो है लाते हैं, कभी आप कोई सी पॉलिसी लाते हैं। तो यहीं पर कहा गया है कि पॉलिसी जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है वो यही देखते रहेंगे कि अब क्या चल रहा है, अब क्या चल रहा है, इन्वेस्टमेंट कब करें, ठीक है। अब जो दूसरा इशू आ रहा है वो क्या आ रहा है, the second issue is the centre state relations. अब तुम्हें पता है कि गुड्स हैं, सर्विसेज हैं, उन सबको इंटर स्टेट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। Central government using the constitutional provisions the implement of the same vest with the states. अच्छा, ऑर्डिनेंस जो पास होता है, जैसे अभी दो पास हुए इंटर स्टेट ट्रेड के बीच और जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का था वो ऑर्डिनेंस सेंट्रल गवर्नमेंट लाती है, उनको इम्प्लीमेंट करने की जो तैयारी है वो स्टेट के पास होती है। अब ये इंटर स्टेट ट्रेड जाल वाला जो था ये इन्वॉल्व करता है movement of goods across the state boundaries. जो इंटर स्टेट ट्रेड वाला ऑर्डिनेंस था तो गुड्स का अक्रॉस द स्टेट बाउंड्रीज, ठीक है। Thus coordination between the centre and the state government is must, ठीक है, क्रूशियल। अब ये नेसेसरी है कि स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट्स के बीच में एक बॉन्ड बना रहना चाहिए, क्योंकि इस तरह का जो चीज़ें हैं वो ऐसे ही अकेले नहीं हो सकती, ठीक है। इंटर स्टेट ट्रेड की यहाँ पर बात हो रही है तो यूनियन का इन्वॉल्व होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। Also the states must have face several problems in legislating and implementing the earlier model acts, ठीक है। स्टेट्स को पहले भी काफ़ी प्रॉब्लम हुई मॉडल एक्ट्स को इम्प्लीमेंट करने में, तो यहाँ पर भी सेंटर को यहाँ पर इनकी हेल्प करनी चाहिए थी, सेंटर को एंगेज होना चाहिए था इन सब चीज़ों में, ठीक है। यहीं पर ये बात ही बताई गई है। तीसरा जो इशू है वो ये है मल्टीपल मार्केट फेलियर्स यहाँ देखने को मिलते हैं and the resultant inter linkage of rural market.
और रूरल मार्केट्स की क्या स्थिति है, वो लिंक नहीं हो पा रहे हैं जो है ई नाम पोर्टल वगैरह से। एब्सेंस और failure of credit and insurance markets में lead to farmers to depend upon the local input dealer. अब ये उससे लिंक नहीं है तो अपने वहीं बेचेंगे ना लोकल डीलर के पास, ठीक है। जो गाँव में बनिया होता है उस तरीके के जो लोग होते हैं उनको ही बेचेंगे और वहाँ से उनको अच्छा प्राइस नहीं मिलेगा। और फार्मर्स की इनकम को डबल भी तो करना है 2022 तक, उसका क्या होगा अगर इस तरह की चीज़ें जो रूरल एरियाज़ में चलेंगी, ठीक है। दस, reforms in the output market alone are not sufficient and must be supplemented and complemented with liberalization of lease market and better access to credit and insurance. अब क्रेडिट एंड इंश्योरेंस मार्केट भी अच्छे करने पड़ेंगे, किसान को लोन लेने में सुविधा हो, उसको इंश्योरेंस प्रदान किया जाए। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना चल रही है उसको वो जो है लॉन्च किया जाए थोरली थ्रू आउट द INDIA, ठीक है। In conclusion, consistency in policy, collaborative approach, complementary reforms are necessary for the success of market, ठीक है। तो ये आर्टिकल जो था आपका, ये मेंस के पेपर में जी एस टू में आ सकता है, गवर्नेंस में आ सकता है, ठीक है। काफ़ी अच्छा यहाँ पर यह आर्टिकल दिया गया था, ये हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो आप एक बार और देख सकते हैं, ठीक है। अब ये जो आर्टिकल है the uncharted territory of outer space, तो इन्होंने यहाँ पर बताया कि ठीक है सब लोग स्पेस जो है हमारा उसमें मिशंस भेज रहे हैं, लेकिन जो उसकी जो उसकी जो सुविधा है जैसे डेब्रिस वगैरह है या कूड़ा वगैरह है और उसकी टेरिटरी भी डिफाइन नहीं है, तो वहाँ पर क्लैशेस होना जो बनता है। और उसके लिए आर्म्ड कंट्रोल इशू और एक गवर्नेंस पॉलिसी और एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क वहाँ पर होना चाहिए। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें अच्छी दी गई हैं, उनको यहाँ पर डिस्कस करते हैं। Challenges in the fulfilling potential. अब हम जो आउटर स्पेस है उसके जो पोटेंशियल है पूरा का पूरा उसको फुलफिल नहीं कर पा रहे, उसमें क्या चैलेंजेस आ रहे हैं। तो पहला देखिए, an outer space become democratised, commercialised and crowded. अब हर देश अपना एक पर्टिकुलर नेविगेशन सिस्टम भेजेगा, हर एक सैटेलाइट भेजेगा, जियो स्टेशनरी और पोलार स्टेशनरी, हर तरह की सैटेलाइट्स वहाँ पर जाएंगी। The multilateral framework for its governance is becoming obsolescence, ठीक है। स्पेस लॉ, यहाँ देखिए, space law is a product of the global age of two decades. Space laws आए थे नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज़ में जब हमने मिशन भेजने स्टार्ट किए थे। आउटर स्पेस ट्रीटी 1967 में आई थी, शुड बी द प्रोविंसेस, इसने कहा था आउटर स्पेस ट्रीटी के द्वारा कहा गया था कि outer space is not is the province of all mankind. तो वो जो जगह है वो सभी लोगों के लिए है, किसी पर्टिकुलर नेशनल वहाँ पर अपनी सोवरेनिटी नहीं दिखा सकता, ठीक है। फिर आए एक rescue agreement, space liability convention, space registration convention, expanded the provisions of the outer space treaty, ठीक है। उसके बाद आई मून ट्रीटी 1979 में, was not Ratified by major space faring nations. अब इसको ज़्यादा लोगों ने जो है साइन भी नहीं किया। Space laws does not have a dispute settlement mechanism. अगर आपकी स्पेस टेरिटरी में क्लेसेस होते हैं तो वहाँ पर डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म भी नहीं है। Is silent on collision and debris. और अगर दो सैटेलाइट्स का कोलिजन होता है तो उसके लिए भी कोई डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म नहीं है। और जो डेब्रिस आप लोग, जो स्पेस डेब्रिस वहाँ पर रह जाता है, सैटेलाइट का कूड़ा जिसे हम कहते हैं, मान लो क्रैश हुआ और वो कूड़ा वहीं पर ही जो है सराउंड करता रहता है, वो सब इस डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म के अंदर कवर नहीं होता। And offer insufficient guidance on interference with other space assets. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दूसरा क्या इशू है, the legal framework is state centric. ठीक है, सिर्फ कंट्रीज इसको फॉलो करती हैं, जबकि प्राइवेट जो नॉन स्टेट एंटिटीज़, जो प्राइवेट एंटिटीज़ हैं वो भी स्पेस एक्सप्लोरेशन में लगी हुई हैं। दूसरा इशू ये आता है, तो स्पेस लॉज को उनको भी कवर करना चाहिए, अ, सिर्फ स्टेट्स को फोकस ना करते हुए। तीसरा क्या इशू आता है, strategies extol by the virtues of holding the high grounds. Space is the highest ground. States are investing in military space systems. तो अब आप वहाँ पर मिलिट्री इक्विपमेंट और मिलिट्री सैटेलाइट्स वहाँ पर इंस्टॉल कर रहे हैं for communication, navigation and reconnaissance purpose so as to ensure operability of the range and capabilities. अपनी कैपेबिलिटीज़ बढ़ाने के लिए आप वहाँ पर मिलिट्री स्पेस सिस्टम्स जो हैं आप वहाँ पर भेज रहे हैं। और resilience of militaries on satellite system is that space asset become potential target. ठीक है, अगर मान लो आपकी कोई एनिमी कंट्री है और आपको उसका सैटेलाइट्स दिखता है, तो अगर आप उसको उड़ा देते हैं तो वहाँ पर एक वॉर शुरू हो जाएगी, उसे हम कहेंगे स्पेस वॉर। ठीक है, अब स्पेस वॉर जैसी चीज़ अगर शुरू हुई तो पृथ्वी तो हमने वैसे ही तबाह कर रखी, आप स्पेस और तबाह कर देंगे। तो रेजिलियंस ज़रूरी है। अब मिलिट्री जो वेप जो वेपनाइजेशन है वो वहाँ पे नहीं होना चाहिए। इसका मतलब होगा कि हमने जो हमारा सबसे पोटेंशियल टारगेट है उसको भी हमने ख़त्म जो वहाँ पे कर दिया। ठीक है, आगे देखिए नीड फॉर स्पेस लेजिस्लेशन। यहाँ पर INDIA की बात हुई है तो ये थोड़ा सा पॉइंट अच्छा हो जाता है। India has invested enormous resources in its space programme through the ISRO. ठीक है, तो हमने इसरो के ज़रिए काफ़ी सारे रिसर्च प्रोग्राम्स कंडक्ट किए हैं स्पेस के लिए। More importantly our space asset are crucial for India's development, जो INDIA के डेवलपमेंट में काफ़ी ज़्यादा सहायक होंगे। India's future plan are ambitious. हमारे जो फ्यूचर प्लान है वो थोड़े से महत्वाकांक्षी हैं, जैसे कि हमने एक लैंडिंग प्रोग्राम रखा है मून के लिए, और हम एक सोलार ऑब्जर्वेटरी भेज रहे हैं, आदित्य एल वन भेज रहे हैं, first crewed orbital space flight mission भेज रहे हैं, installation of modular space station in 2030 में हमने ये सब टारगेट रखे हैं।
This calendar is design to establish India as a major space faring nation. हमें ये बना देंगे, इस तरह के मिशंस हमारी, अ, जो पहुंच है वर्ल्ड में उसको बढ़ाएंगे, ठीक है। The proposed involvement of private players and the creation of an autonomous body in space, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre under the Department of Space for permitting and regulating activities for the private sector are welcomed efforts. तो ये हमने एक, अ, जो बॉडी बनाई है ऑटोनॉमस बॉडी, अ, ये एक अच्छा एफ-, एफर्ट है, रेगुलेटिंग करेगा एक्टिविटीज़ को, स्पेस एक्टिविटीज़ को, ठीक है। तो इसी तरह की बात यहाँ पर की गई है कि गवर्नेंस चाहिए, रेगुलेटरी चीज़ें चाहिए और आर्म कंट्रोल इश्यूज़ यहाँ पर जो आ रहे हैं स्पेस में उन चीज़ों को यहाँ कवर करना चाहिए। तो आर्टिकल में जो जो चीज़ें काम की थी हमने देख ली। INDIA का पर्सपेक्टिव इम्पोर्टेंट है। अब बाकी, अ, क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है कि स्पेस वॉर ना छिड़े उसके लिए क्या-क्या कदम उठाए जा सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और आर्टिकल्स जो इम्पोर्टेंट हैं उनको देख लेते हैं। या दिस आर्टिकल इज़ इम्पोर्टेंट, यहाँ पर सिर्फ ये वाला जो फर्स्ट पैरा है ये इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर लिखा है पुलिकल्ली, क्या लिखा हुआ है, पुलिकल्ली और tiger dance is a colourful part of Onam. Onam के अंदर आता है Pulikali in celebration in Thrissur district. The hallmark street peasants of the state's cultural capital usually bring the curtain down to the festival celebration. ठीक है, तो आपको ये याद रखना है कि ये जो पुलिकल्ली और टाइगर डांस है ये ओनम का पार्ट है और ओनम केरल का एक बहुत ही अच्छा क्लासिकल डांस फॉर्म है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है, आपको पुलिकल्ली का नाम याद रखना है, ओनम आपको पता ही होगा, ठीक है। इसमें और कुछ जानने की आपको ज़रूरत नहीं है। आगे चलते हैं। या तो this is your today's The Hindu newspaper analysis, और हमने सारे आर्टिकल्स अच्छे से डिस्कस किए। आपको लोन मॉरेटोरियम स्कीम समझ में आ गई होगी। आपको Pakistan वाला इशू नीचे लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं। और आपको agriculture reform वाला जो इशू है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। साथ ही साथ मराठा जो लॉ रिजर्वेशन का बनाया गया है उसके इश्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। तो इसको देखिएगा और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ जो मिस्टेक्स हुई हैं उनको भी बता दीजिएगा। तो चलते हैं फिर, गुड बाय।